ओम शांति। आज 17 जुलाई 2024 है और आज के अव्यक्त इशारों में बाबा हमें स्वमान दे रहे हैं बेगमपुर का बादशाह। परोपकार करना, वैसे भी स्थूल रूप से अगर कोई दान दे सकता है तो उसके पास इतना होना चाहिए। राजा महाराजा इन्हीं का दिखाया जाता है कि यही लोग प्रजा में दान करते हैं, तो कोई ना कोई बादशाह, कोई ना कोई रूप से तो बादशाह हमको होना पड़ेगा। न केवल गुणों का बादशाह, न केवल शक्तियों का बादशाह, न केवल प्राप्तियों में बादशाह, लेकिन बेगमपुर का बादशाह भी हमें होना है। क्या संबंध है बेगमपुर के बादशाह का परोपकारी बनने से? आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। स्वयं के सर्व खजानों को अन्य आत्माओं प्रति दान देना, यही है परोपकार करना। ऐसे परोपकारी स्वयं को सर्व खजानों से संपन्न बेगमपुर का बादशाह अनुभव करेंगे। उनके संकल्प में भी गम के संस्कार इमर्ज नहीं हो सकते। इसके लिए वृत्ति से भी मैंपन का त्याग हो। स्मृति में सदैव बाप और दादा रहे, मुख पर यही बोल हो, तब विश्वपति बन विश्व की सर्विस कर सकेंगे। स्थूल रूप से भी जैसे परोपकारी आत्माएं, राजा आत्माएं दूसरों को दान देती हैं, लेकिन उस दान के बदले उनसे लेने की कोई इच्छा नहीं रखती, या यूं कहें कि उनको इनडायरेक्टली मिलता ही रहता है, क्योंकि जैसे कर्म करते हैं उसका फल अवश्य मिलता है। लेकिन जिस आत्मा को दिया उससे इच्छा नहीं रखती, उसको पता है देने वाला दाता कोई और है। हम आत्माएं ब्राह्मण बन के ये बात कैसे भूल जाती हैं? हम जब किसी के प्रति कोई उपकार करते हैं तो उसी से लेने की इच्छा कर बैठते हैं। इसका कारण बाबा ने आज हमें इशारों में बताया, मैंपन। जब हमें ये भासना आती है कि मैंने किया और उसको किया, तो उससे फिर मुझे कुछ न कुछ पाने की इच्छा भी रहती है। लेकिन बाबा ने जो आज हमें बताया है, टाइटल दिया है, सम्मान दिया है बेगमपुर के बादशाह, ये कब पॉसिबल है और इससे कैसे ये मैंपन परिवर्तित हो सकता है?
तो जब हम अपने आप को बाबा से सर्व प्राप्तियों से संपन्न करते हैं तो कोई भी गम या कोई भी खालीपन अंदर नहीं बचता। तभी हम कहलाते हैं बेगमपुर के बादशाह। और अगर हमें ये स्मृति है कि ये सब कुछ मुझे बाबा से मिला है तो बाबा की ही चीज़ को मैं आगे पास ऑन कर रही हूँ अपने दूसरे आत्मिक भाइयों को, मैं नहीं दे रही, मुझे खुद ही देने वाला बाबा है और उन्हीं की चीज़ मैं आगे पहुँचा रही हूँ। तो जब ये बेगमपुर का बादशाह, ये स्वमान हमारा पक्का होगा तो मैंपन भी हमारे अंदर से सहज निकल जाएगा। और इस मैंपन के बिना हम जो दूसरों को दान देते हैं, सहयोग देते हैं, यही हमें महादानी बनाता है, यही हमें परोपकारी बनाता है। अन्यथा हम दूसरों को सहयोग देंगे और उनसे साथ में सहयोग लेने की भी इच्छा रखेंगे, और अगर वो आत्मा समर्थ नहीं हुई देने में, उसका कनेक्शन बाबा से नहीं है उतना, तो मुझे जब नहीं मिलेगा तो मैं बेगमपुर की बादशाह नहीं रहूँगी, कोई ना कोई गम की लहर आएगी। इसलिए जितना जितना बेगमपुर के बादशाह, उतना उतना मैंपन से भी दूर और महादानी परोपकारी भी हम बन सकते हैं। ओम शांति।